नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल LPatel में। आज हम बात करेंगे कुबोटा एम यू पचपन जीरो दो के बारे में। इसकी कंप्लीट डिटेल जानेंगे, ऐसी डिटेल जो आज तक आपने वीडियो में नहीं देखी होगी। सबसे पहले अगर लुक की बात करें तो one of the best look आप देख सकते हो इस ट्रैक्टर का। मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है इसका लुक, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। सामने आप देखोगे तो इसमें कुबोटा की ब्रांडिंग है, बहुत ही बारीक जाली दी गई है, उसके साथ में फाइबर का बोनट दिया गया है। कुबोटा एम यू पचपन जीरो दो design by Kubota in Japan, मतलब जापान में ये इसको बनाया बनाया गया है डिज़ाइन की कैसे कैसे चलेगा। सिंक्रोमैक्स जब बारह प्लस चार डुअल पी टी ओ ऐसे सब ब्रांडिंग लगी हुई है। साथ ही अगर आप मड गार्ड देखेंगे तो इतने ज़्यादा हैवी दिए गए हैं कि इसमें फाइव फिंगर वाला मड गार्ड दिया गया है, जिसमें चार मजबूती के लिए कॉलम दिए गए हैं। मतलब बहुत ही ज़्यादा मजबूत इसका मड गार्ड दिया गया है, जो अभी तक मैंने किसी ट्रैक्टर में नहीं देखा है। वहीं अगर हम दूसरी साइड देखें तो इसमें फोर बाय फोर की ब्रांडिंग है और E C D I S engine है, फोर वॉल टेक्नोलॉजी है, ये सब लिखा हुआ है। तो इसकी पूरी डिटेल मैं आपको एक सिरे से बताता हूँ। सामने अगर आप देखोगे तो इसमें एक छोटी सी बैटरी लगी हुई है, ऐसा लगता है जैसे ऑटो की बैटरी है, लेकिन इसके अंदर ऑप्शनल है, आप ये छोटी बैटरी के साथ बड़ी बैटरी भी लगा सकते हैं। ये जो बैटरी है ये बताती है कि ट्रैक्टर कितना जल्दी और फाइन स्टार्ट होता है। वहीं आप रेडिएटर देखोगे तो इसमें एक जाली लगी हुई है। और उसके आगे अगर आप इंजन की बात करोगे तो इसकी सबसे बड़ी बात ये है कि ये चार सिलेंडर का इंजन है, टर्बो चार्ज है, चौबीस सौ चौंतीस सीसी का है और इसमें फोर वॉल टेक्नोलॉजी है। इसका मतलब ये कि इसके अंदर दो इनलेट के और दो आउटलेट के बॉल दिए गए हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्यूल एयर रेशो मिक्स हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पावर मिले। वहीं अगर आप इसमें देखोगे तो ये पचास एच पी बाईस सौ रेटेड आर पी एम पर प्रोड्यूस करता है और इसके अंदर एयर निकालने के लिए सिर्फ एक छोटा सा नट दिया गया है। आप उसके लॉक को खोलो, आपकी एयर ऑटोमेटिक निकल जाएगी। और ये इनबिल्ट डिज़ाइन वाला पंप है, मतलब ये ट्रैक्टर के अंदर ही पंप फिटेड वाला सिस्टम है, जो कि काफ़ी यूनिक है और काफ़ी दमदार है। क्योंकि मेरे पास भी सत्ताईस एच पी का कुबोटा है, वो काफ़ी दम लगाता है अगर इंजन की बात करें तो। वहीं अगर आप आगे देखेंगे तो इसके अंदर सस्पेंडेड वाले पेडल दिए गए हैं, मतलब ऊपर से लटके हुए पेडल दिए गए हैं। और इसके जो ब्रेक है वो मल्टी प्लेट डिस्क ब्रेक दिए गए हैं, जो कि ऑयल इमर्स्ड होते हैं, मतलब पूरी तरीके से सील्ड पांच प्लेट वाले ब्रेक दिए गए हैं। दूसरी साइड से अगर हम बात करें तो यहाँ से आप देखोगे तो एयर क्लीनर आपको दिखेगा सामने। वहीं अगर आप आगे देखेंगे तो इसमें टर्बो चार्ज दिखेगा, मतलब जो टर्बो है वो लगा हुआ है। और अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर सबसे खास बात ये दी गई है कि इसका पैंतीस परसेंट रिजर्व टॉर्क है। और टेक्नोलॉजी के मामले में आप देख सकते हो कि कितना एडवांसमेंट है। इनमें सामने जो है स्प्लाइन में जाली दी गई है, ताकि अगर आपको सामने वाला डिस्ट्रीब्यूटर पंप लगाना हो तो आप लगा सकते हैं।
वहीं अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको अल्टरनेटर मोटर दिखाएगी और स्टार्टर मोटर दोनों ही दिखाई देगी। और साथ ही इसकी एक बात यह है कि दो पंप इसमें दिए गए हैं, एक हाइड्रोलिक का दिया है और एक दिया गया है पावर स्टीयरिंग का, और दोनों ही पंप जो है एक साथ लगे हुए हैं। वहीं अगर आप आगे देखोगे तो इसका जो क्लच है ये फाइव फिंगर क्लच है, मतलब इसके अंदर जो क्लच दिया गया है वो सिरामिक कोटिंग वाला फाइव फिंगर का क्लच दिया गया है, जिसकी लाइफ जो है काफ़ी लॉन्ग रहती है। वहीं अगर आप यहाँ पर देखोगे तो टर्बो के नीचे इसमें एक बूस्ट टेक्नोलॉजी दी गई है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर बनकर इंजन के अंदर डीजल जाए, जो कि आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे और फ्यूल एफिशिएंट बनाए। कंपनी का कहना है कि जितने भी मार्केट में ट्रैक्टर चल रहे हैं सेम एच पी कैटेगरी में, उससे बारह परसेंट ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट ये ट्रैक्टर है। अब अगर हम इसके ऊपर वेट कर देखें तो यहाँ पर आप देखोगे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही शानदार दिया गया है, मतलब अलग अलग लाइट के साथ में अलग अलग स्टाइल से आप इसमें टेम्परेचर, फ्यूल और आर पी एम चेक कर सकते हैं। वहीं अगर आप नीचे देखोगे तो एक साइड पे आपको स्विच इमरजेंसी दिया गया है, नीचे फोर व्हील के लिए दिया गया है, मतलब फोर व्हील इंगेज और डिसइंगेज करने के लिए। साइड से ये आपको पार्किंग लॉक दिया गया है, मतलब ब्रेक दबाओ और इसे खींच दो, आपका लॉक लग जाएगा। और इसका इंजन का ऑन ऑफ स्विच जो है वो ट्रैक्टर में ही दिया गया है, मतलब इसे solenoidal switch off on technology बोलते हैं ये लोग, जिससे कि ट्रैक्टर वहीं ऑन हो जाता है और उसी बटन से ऑफ हो जाता है, कोई आपको अलग से खींचने वाली ज़रूरत नहीं है। अब अगर हम इसके गियर बॉक्स की बात करें तो इसके अंदर बारह फॉरवर्ड चार रिवर्स का सिंक्रोमेश गियर बॉक्स दिया गया है, जो कि सबसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है अभी तक के ट्रैक्टर इंडस्ट्री में। इसका मतलब ये समझ सकते हो कि सबसे आगे चल रहा है ये ट्रैक्टर। इस गियर बॉक्स की खास बात ये होती है कि ये कभी आवाज़ नहीं करता और बहुत ईजीली लग जाता है, मतलब आपको पता ही नहीं चलेगा कब आपने गियर लगाया और लग गया। वहीं अगर हम दूसरे साइड देखें तो यहाँ पर आपको मिलेगी इसकी हाइड्रोलिक, जो कि ए डी डी सी type की है और इसके अंदर दो वॉल्व दिए गए हैं, एक कंट्रोल, इसके अंदर दो लीवर दिए गए हैं, एक पोजीशन कंट्रोल है और दूसरा ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर दिया गया है। वहीं अगर आप दूसरे साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक क्लच मिलेगा जो कि पी टी ओ का दिया गया है। इसका मतलब ये कि ये डबल क्लच में आता है, पी टी ओ का क्लच अलग और आपके ट्रैक्टर के गियर का क्लच अलग, जो कि काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि ऐसा होना चाहिए जिससे कि हमारे क्लच की लाइफ जो है वो ज़्यादा रहती है। वहीं अगर आप देखेंगे तो इसमें नीचे साइड में आपको डिफरेंशियल लॉक, जो कि आप दोनों चक्कों को एक साथ चलाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके नीचे देखोगे आप तो हाइड्रोलिक को कंट्रोल करने के लिए स्विच, मतलब रास्ते में कहीं जा रहे हो तो फुल लॉक स्विच आपको मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें इसके बैक एंड की तो यहाँ से आप देखोगे कि इसके अंदर जो है काफ़ी अच्छी पोजीशनिंग दी गई है, पीछे टूल बॉक्स दिया गया है और इसके मडगार्ड को ऊपर उठाया गया है ताकि इसके अंदर मड ना लगे और आप आसानी से धान में पडलिंग कर सकें।
और अगर हम इसके हाइड्रोलिक की बात करें तो इसकी मीटा की हाइड्रोलिक दी गई है जो कि अठारह सौ से दो हज़ार के जी की आती है। साथ ही इसमें ये गियर दिया गया है जिससे आप पाँच सौ चालीस और सात सौ पचास पी टी ओ को कर सकते हैं, मतलब दो ऑप्शन में पी टी ओ चला सकते हैं। अब अगर हम इसकी पी टी ओ की एच पी की बात करें तो इसकी जो पी टी ओ एच पी है वो बयालीस पॉइंट पाँच दी गई है, जो कि गवर्नमेंट रिकमेंडेशन के नाम पर इन्होंने लिखी है। हाइड्रोलिक की अगर बात करें तो ये मीटर टाइप की है जिसमें तीन पॉइंट सेंसिंग है, मतलब तीन अलग अलग पोजीशन पे आप सेंसिंग कर सकते हो। और one of the best hydraulic आप कह सकते हो मीटा को, क्योंकि ये ट्रैक्टर इंडस्ट्री में सबसे अच्छी हाइड्रोलिक मैं मानता हूँ। वहीं आप देखोगे तो इसमें लिंकेज जो है वो काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, मतलब ड्रॉ बार टाइप के दिए गए हैं जिसमें आप फिक्स लिंकेज कर सकते हो, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और अगर हम इसके एक्सेल की बात करें तो ये एपिसाइक्लिक रिडक्शन वाला एक्सेल है जिसे सन प्लानेट रिडक्शन भी कहते हैं। ये सबसे बेस्ट होता है, इससे हमारे ट्रैक्टर के बुल पिनियन पे लोड नहीं पड़ता। अब अगर हम बात करें इसके ट्रैक्टर के एस एफ सी के बारे में तो दो सौ पैंतीस एस एफ सी दी गई है। और इंजन टॉर्क की बात करें तो पैंतीस परसेंट इसमें इंजन का रिजर्व टॉर्क दिया गया है। फ्रंट एक्सल की बात करें तो ये फोर व्हील वेरिएंट है जिसके अंदर बबल पिनियन रिडक्शन आता है और जो पावर स्टीयरिंग है वो डुअल साइड एक्चुएशन वाला आता है, मतलब दोनों साइड ही आगे पीछे हो सकता है। ये खास बात दी गई है, इससे ट्रैक्टर के ऊपर लोड नहीं पड़ता। और आप इसका बबल पिनियन को देख सकते हो कि कितना बेहतरीन डिज़ाइन किया गया है। ये फुली सील्ड होता है जिससे कि आप कितने ही मड में भी काम करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी और इससे टर्निंग रेडियस भी बहुत शॉर्ट हो जाती है। वहीं अगर आप एक चीज़ और देखोगे तो यहाँ पर आपको इसकी जो लाइन दी गई है, मतलब जो शाफ्ट आई हुई है वो ट्रैक्टर के बिल्कुल अंदर से आई है, इंजन के अंदर से आई है, ताकि आपको शाफ्ट बाहर से बिल्कुल नहीं दिखे। ये डिज़ाइन जो है काफ़ी यूनिक की है कुबोटा ने। साथ ही इंजन को सेफ्टी देने के लिए एक ड्रॉ बार लगाई गई है जिससे कि इंजन के ऊपर लोड नहीं पड़े, पूरा शाफ्ट के ऊपर लोड पड़े। अभी मैं आपको ट्रैक्टर चलते हुए टर्निंग रेडियस बताऊंगा कि ये कितना टर्न हो सकता है। तो यही सब कुछ है कुबोटा एम यू पचपन जीरो दो के बारे में। अगर आपको इसकी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, साथ ही ये ज़रूर बताएं कि आपको कुबोटा ट्रैक्टर कैसा लगता है। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।